परिचय बच्चो, आज हम एलकोहॉल तथा फिनॉल की रासाइनिक अभिक्रियाओं की बारे में सीखेंगे। सेर, रासाइनिक अभिक्रियाओं क्या होती हैं? रासाइनिक बदलाओं एक प्रक्रिया है, जिसमें एक अधवा अधिक पदार्थों को, एक अधवा अधिक नय तथा भिन पदार्थों में बदला जाता है। आईए, हम इसे वहवार में देखते हैं। जब हम रोमाइन को एलकोहॉल में डालते हैं, तब रासाइनिक अभिक्रिया घटित होती है और ये एलकिल हैलाइड और पानी बनाती है. इस पार्ट में हम एलकोहॉल, फिनॉल तथा इथर की रासाइनिक अभिक्रियाओं के बारे में और अधिक सीखेंगे. उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. एलकोहॉल तथा फिनॉल की रासाइनिक अभिक्रियाओं की व्याख्या करना. वैवसाईक रूप से कुछ महदपूर्ण एलकोहॉलों का वाड़न करना. इथर विर्चन एवं इसके भौतिक और रासाइनिक गुण धर्मों की व्याख्या करना. रासाइनिक अभिक्रियाओं एलकोहॉल नाभिक्रागी और साथी साथ इलेक्ट्रॉन रागी के रूप में अभिक्रिया करती है. जब अल्कोहॉल नाविक रागी के रूप में अभिक्रिया करती है तब OH आबंद तूरता है प्रोटॉनित अल्कोहॉल के उप्योग करने की सबसे बड़ी हानी ये है के अल्कोहॉल को प्रोटॉनित करने के लिए एक सौंद्र अमली ये घोल की आविशक्ता होती है रासाइनिक अभिक्रियाएं OH तथा CO आबंद के विदलन के आधार पर अल्कोहॉल तथा फीनौल की अभिक्रियाओं को दो समूहों में बाटा जाता है OH आबंद विदलन वाली अभिक्रियाएं अल्कोहॉल तथा फीनौल की अमलता धातूं के साथ अभिक्रियाएं अल्कोहॉल तथा फीनौल, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम तथा दूसरी सक्रिये धातूं के साथ अभिक्रिया कर हाइड्रोजन मुक्त करती हैं और थातू एलकॉकसाइड बनाती हैं। फिनॉल सोडियम फिनॉकसाइड बनाने तथा हाइडोजन गैस मुक्त करने के लिए सोडियम के साथ अभिक्रिया करती है। फिनॉल जलिये सोडियम हाइडोकसाइड के साथ भी अभिक्रिया करती है तथा सोडियम फिनॉकसाइड बनाती है। चर्चित अभिक्रिया दर्शाती है कि एलकोहॉल तथा फिनॉल प्रकृती में अमलिये हैं। रासाइनिक अभिक्रियाएं एलकोहॉल की अमलिता एलकोहल की अमलिय गुण धर्मिता OH आबंद की धुरुविय प्रकृती की उपस्तिती होने की कारण होती है एलकिल समुह का इलेक्ट्रोन मुक्त करने का प्रेरक प्रभाव है एलकिल समोहों के प्लस आई प्रभाव के कारण आक्सीजन पर इलेक्ट्रोन का घनत्व बढ़ जाता है जिस कारण OH आबंध की दुरुफता घड़ जाती है और इसलिए अम्ल समर्थे घड़ जाता है इस प्रकार एलकोहॉल जब अम्ल की तरह वैवाहार करती है तो उनकी अभिक्रियता का क्रम प्रात्मिक एलकोहॉल दुईतियक और तृतियक एलकोहॉलों के क्रम में होता है एल्कोहॉल समाने रूप में जल से कम्सूर अम्ल है एल्कोहॉल की सापेक्ष अम्लताएं प्रतिस्थापकों द्वारा प्रभावित होती है, जो हाइड्रॉक्सी समों वहन करने वाले कारबन से जुड़ी होती है ये बहुदा एक इलेक्ट्रोन प्रभाव द्वारा होता है जिसे उत्प्रेरक प्रभाव कहते हैं। उधारण त्रितियक ब्यूटिल अल्कोहॉल में तीन मैथिल समोहों के इलेक्ट्रोन प्रदानी प्रभाव के कारण त्रितियक, ब्यूटिल अल्कोहॉल, मैथिल अल्कोहॉल की तुलना में निमने होती है दूसरी ओर, दो, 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 ट्राइफलियो रोई थेनॉल, मैथिल अल्कोहॉल से अधिक अमलिये होती है ट्राइ फलियो रोय मेथिल समूह में तीन फलियो राइन परमाड़ों के प्रबल इलेक्ट्रोन अप नयानक प्रभावों के कारण आक्सीजन पर रणा वेश का अस्थानिक रण हो जाता है। आक्सीजन पर इलेक्ट्रोन के अविभाजित चोड़ों की उपस्तिती के कारण एलकोहल ब्रस टेंद ख्षारकों के रूप में भी कारे कर सकती है। रासाइनिक अभिक्रियाएं फिनॉल की अमलता फिनॉल एलकोहल से प्रबल अमल होती है इसलिए कि फिनॉल नीले लिटमस को लाल कर देती है और एलकलियों के साथ अभिक्रिया करती है। फिर भी फिनॉल कार्बो आक्सिलिक अम्ल से कमजोर अमल होती है। इसलिए कार्बन डायोकसाइट गैस पैदा करने के लिए फिनॉल कार्बोनेट्स अथवा बाई कार्बोनेट्स को अब घटित नहीं करती हैं। फिनॉल अनुनादी हाइप्रेट हैं। अनुनाद के परिणाम सरूप ऑक्सीजन परमानो आंशिक धनावेश प्राप्त करता है। ये ओएस आबंद को निर्बल करता है और इस तरह प्रोटॉन की मुक्तता को सुविधा जनक बनाता है। फिनॉक्साइड आयन भी अनुनाद इस्थापित हैं। लेकिन फिनॉक्साइड आयन में फिनॉल से ज्यादा इस्थाइत्व होता है क्योंकि फिनॉल में तीन योगदानी सनचनाएं जोकी दूतिये, तृतिये और चतुर्थ हैं। आवेशों के प्रतिकन को शामिल करती है फिनॉक्साइड आयन के मामले में कोई भी आवेश प्रतिकन नहीं होता है। अता फिनॉल में प्रोटाउन को मुक्त कर अधिक स्थाई फिनॉक्साइड में बदलने की बड़ी प्रवरित्थी है। फिनॉल की अम्रता पर प्रतिस्थापकों के प्रभाव इलेक्ट्रॉन प्रदाता समूहूं फिनॉक्साइड आयन के रणात्मक आवेश को तीवर कर विस्थापित करते हैं और फिनॉल की अम्लिय प्रबलता को कम करते हैं इलेक्ट्रोन फिनोक्साइड अपनयनक समू है, जो फिनोक्साइड आयन को इस्थायत्व प्रदान करता है और फिनौल की अमलिये प्रवल्ता को पढ़ा देता है। इलेक्ट्रॉन अपनयानक समोह की आर्थो तथा पारा इस्थितियों में संख्या जितनी अधिक होगी, फिनॉल की अमलिये गुण धर्मिता भी उतनी ही अधिक होगी। उधारण नाइट्रो समोह, इलेक्ट्रॉन अपनयानक समोह है और इसलिए अमलिये चरित्र को बढ़ा देता है। रासाइनिक अभिक्रियाएं एस्ट्री करन एल्कोहल एस्टर बनाने के लिए कार्बो आक्सिलिक अमल, अमल क्लोराइडों और अमल एनाइड्राइडों के साथ अभिक्रिया करती है। आईसोप्रोपिल और पानी बनाने के लिए आईसोप्रोपिल एलकोहॉल एसिटिक अमल के साथ सलफियूरिक अमल की उपस्तिती में अभिक्रिया करती है. एस्टर और हाइड्रोक्लोरिक अमल बनाने के लिए एल्कोहॉल क्लोराइड अमल के साथ प्रीडीन की उपस्तिती में अभिक्रिया करती है मेथनोल, एस्टर और कार्बो आक्सिलिक अमल बनाने के लिए सल्फियूरिक अमल की उपस्तिती में एन हाइड्राइट के साथ अभिक्रिया करती है फिनोल एस्टर बनाने के लिए अमल क्लोराइट और एन हाइड्राइटों के साथ अभिक्रिया करती है फिनॉल कार्बो अक्सिलिक अमल के साथ आसानी से एस्ट्रिफिकेशन से नहीं कुजटती क्यूंकि अभिक्रिया एंडो थर्मिक होती है फिनाइल एसिटेट और हाइडो क्लोरिक अमल बनाने के लिए पिरिडीन की उपस्तिती में फिनाइल एसिटल क्लोराइट के साथ अभिक्रिया करती है एथेनाइक एनहाइड्राइड सल्फियूरिक अमल की उपस्तिती में फिनाइल एसिटिक अमल बनाने के लिए फिनाइल के साथ अभिक्रिया करता है फिनाइल वा एलकोहल की एसिटिक अनहाइड्राइड के साथ पिरिडीन की उपस्तिती में अभिक्रिया को अभिक्रिया को अभिक्रिया करता है एस्परिन और एसिटिक अमल बनाता है रासाइनिक अभिक्रिया एलकोहल में कारवन आकसीजन आबंद के विदलन में होने वाली अभिक्रिया ए हाइड्रोजन हेलाइडों के साथ अभिक्रिया एलकोहल की जब हेलोजन अमल के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो वो हैलो-ैलकेन में बदल जाती है हाईडो-क्लोरिक अमल गैस को जब सुष्क-जिंक-क्लोराइट की ऊपस्तिती में एथिनॉल से गुजारा जाता है तो ये क्लोरो-ैथेन तथा पानी बनाता है ये अभिक्रिया फिनोल के साथ नहीं होती है फॉस्फोरस ट्राइ हेलाइडों के साथ अभिक्रिया है हेलो एलकेन बनाने के लिए फॉस्फोरस हेलाइड एलकोहॉल के साथ अभिक्रिया करता है क्लूरो एथेन और फास्फोरस अम्ल बनाने के लिए फास्फोरस ट्राइहलाइट एथनॉल के साथ अभिक्रिया करते हैं रासाइनिक अभिक्रियाएं निर्जलन एल्कोहल को जब अमलों जैसे सल्फियूरिक अमल, फास्फोरिक अमल या बुरिक अमल के साथ कर्म किया जाता है, ये निर्जलित हो जाती है, उच्चता पान और उच्च अमली ये संद्रता पर एल्केन बनते हैं दूतियक और तृतियक अल्कोहलों के निर्जलन में सल्फियूरिक अमल का प्रयोग अल्केन के पॉलिमरी करण से बचने के लिए किया जाता है, अल्कोहल के निर्जलन की सुगमता निम्नक्रम में है, तृतियक अल्कोहल दूतियक अल्कोहल का अनुसरन करती है, और फिर प्र प्रोटोनेशन आक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन के एकांग की युकल के कारण एक निर्बल आधार के रूप में कारे करता है और इसलिए आक्सोनियम लवन बनाने के लिए प्रोटॉन को सुईकार करता है चरण तो उच्ज इलेक्ट्रो रिनात्मक आक्सीजन अणों CO आबंद को निर्पल करते हैं परिणाम सरूप इलेक्ट्रो रिनात्मक कार्बो कैटाइन बनाने के लिए प्रोटॉनित एलकोहॉल पानी के अणों को आसानी से हटा देती हैं ये एक धीमा चरण है और अभिक्रिया के दर निश्चित करता है चरण तीन बनाये गया कार्बो कैटाइन अभिकरण शील होता है इसलिए एलकेन बनाने के लिए एक प्रोटॉन को खो देता है रासाइनिक अभिक्रियाएं आक्सीकरण एलकोहल के आक्सीकरण में OH समोह वाले कारबन परमाणों तथा OH समोह के आक्सीजन से हाइट्रोजन हटा दी जाती है इसलिए इन अभिक्रियाँ को डि हाइड्रोजेनेशन अभिक्रियाएं भी कहा जाता है प्रात्मिक एल्कोहॉल आक्सीकरण पर एक एल्डी हाइड देती है जो आगे आक्सीकरण पर एक अम्र देता है जिसमें कार्बन अड़ों की समान संख्याएं रहती हैं दूतियक एल्कोहॉल आक्सीकरण पर एल्कोहॉल की तरहा पहले समान संख्याएं वाले कार्बन परमाणों के साथ कीटोन देता है कीटोनों को फिर आक्सीकरण किया जाता है ताकि कम कार्बन परमाणों वाला कार्बो आक्सलिक अम्र प्राप्त हो सके त्रितियक एलकोहॉल निरपेक्ष तथा एलकिन खोलों में आक्सीकरण में असफल हो जाता है अब घटित तपित कॉपर की क्रिया जब प्रात्मिक दुईतियक एलकोहॉल की वाश्पों को 573 केल्विन पर घटित कॉपर पर से प्रवाहित किया जाता है तब विभिन उत्पाद प्राप्त होते हैं एक प्रात्मिक एलकोहॉल एक एल्डिर हाइट के रूप में निरजली क्रित और आक्सी क्रित हो जाती है रासाइनिक अभिक्रियाएं फिनॉल की अभिक्रियाएं एरोमेटिक इलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्थापन फिनॉल एरोमेटिक इलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्थापन की ओर प्रबलता अभिक्रियाशील होती है ये इसलिए है क्योंकि हाइड्रोक्सी समोह प्रबल और्थो पैरा निर्दिष्ट प्रतिस्थापक है नाइट्रिक करण तनो नाइट्रिक अम्ल में 25 डिगरी सेलसियस पर फिनॉल मिलाने से मोनो नाइट्रो फिनॉल का आर्थो और पैरा समाव्यवी मिश्रन प्राप्त होता है तनु नाइट्रिक अम्ल में 25 डिग्री सेलसियस पर फिनॉल से और्थो नाइट्रो फिनॉल और पैरा नाइट्रो फिनॉल प्राप्त होता है और्थो नाइट्रो फिनॉल में आंतर आणविक हाइडोजन आबंद होते हैं जबकि पेरा नाइट्रो फिनॉल में आंत्रा आडमिक हाइडोजन आबंद होते हैं। आर्थो नाइट्रो फिनॉल एक भाब वाश्पक है, जबकि पहरा नाइट्रो फिनॉल अड़ों की मेल के कारण अभिक्षक्रित कम वाश्पक है और इसलिए इसको आस्वन से अलग किया जा सकता है। फिनॉल की सांद्र नाइट्रिक अमल के साथ अभिक्रिया पर ये 2,4,6 ट्राइड नाइट्रो फिनॉल में बदल जाती है, जिसको समाने तोर पर पिक्रिक अमल कहा जाता है। जब फिनॉल को सांदर नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रित किया जाता है तो ये पिक्रिक अम्ल में बदल जाती है. रासाइनिक अभिक्रियाएं हैलोजनन, मोनोहॉली फिनॉलों के आर्थों और पारा समाव्यक देने के लिए फिनॉल कम ध्रुविये विलाइकों जैसे कार्बन डाइस सलफाइड, क्लोरोफार्म और कार्बन टेट्रा क्लोराइड की उपस्तिती में हैलोजन के साथ अभिक्रिया करती है. ब्रुमीन फिनॉल के साथ अभिक्रिया करती है और दो ब्रुमो फिनॉल वा चार ब्रुमो फिनॉल बनाती है. फिनॉल की जब ब्रुमीन पानी के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो ये पॉली हैलोजन वियुत्पन देती है, जिनमें हाइड्रॉक्सिल समों के सापेक्ष आर्थो तथा पैरास्थितियों पर उपस्थेद सभी हाइड्रोजन परमाणूं ब्रुमीन परमाणूं द्वारा प्रतिस्थापित हो जाते हैं. दो चार छे ट्राई ब्रुमी फिनॉल बनाने के लिए फिनॉल ब्रुमीन पानी के साथ अभिक्रिया करती है. रासाइनिक अभिक्रियाएं कोलबे अभिक्रिया 400 केल्विन के दबाव पर सूडियम फिनॉक्साइट के साथ कारबन डायॉक्साइट के अभिक्रिया द्वारा सैलिसलिक अमल बनता है. जो उदपात के अमली करण द्वारा अनुसरनेत होता है. इसका प्रयोग एस्पिरेन बनाने के लिए किया जाता है. इस अभिक्रिया को कोलबे की अभिक्रिया कहते हैं. राइमर टीमन अभिक्रिया सोडियम हाइड्रोकसाइड की उपस्तिती में 340 केल्विन पर फिनॉल के साथ क्लोरोफर्म की अभिक्रिया से मुक्योतपाद सैलिसेल्टिहाइड प्राप्त होता है फिनॉल की यश्डरच के साथ अभिक्रिया फिनॉल को यश्डरच के साथ तापित करने से इसको बेंजीन में बदला जा सकता है आक्सीकरन जब फिनॉल क्रोमिक अमली के साथ आक्सीकरित हो दी है तब ये असंत्रिप्त संयुगमित डाई कीटोन उत्पने करती है जिसको बेंजोक्योनोन के नाम से जहना जाता है और द्योगिक महद्व के कुछ प्रश्ण मेथेनॉल मेथेनॉल को मेथिल एलकोहल भी कहा जाता है मुलता इसका उत्पातन हवा की अनुपस्तिती में लकडी के टुकडों के विनाशकारी आस्वन से हुआ था इस सुरोत के करण इसका नाम वुड एलकोहल हुआ उच्चता पमान और दाप का प्रयोग किया जाता है गुण धर्म ये रंगहीन ज्वलनशील तरल है पानी के साथ सभी पर्मानों में मिश्रन योग के है ये प्रकृति में विशाक्त है इसके उपभूग से अंधापन और यहां तक की मृत्यू भी हो सकती है उप्योग पेंट, वार्नेश और सेल्यूलाइट के लिए एक विलाएक के रूप में और द्योगिक अलकोहॉल को आप्रकृतिक बनाने में ताकि ये मानव उपभूग के लिए उप्योगत न रह सके आटो मोबाइल रेडियेटर्स में एक जमन रोधी के रूप में कुछ और द्योगिक महतपून अलकोहॉल एथेनौल और द्योगिक रूप से शीरे के किडवन द्वारा प्राप्त की जाती है जिसमें सुक्रोस होती है चीनी एंजाइम इन्वर्टेज की क्रिया से गुलुकोज और फ्रक्टोज में बदल जाती है अब उत्पादित ग्लुकोज और फ्रक्टोज को एंजाइम चाइमेच की उपस्तिती में किर्वन से गुजारा जाता है जिससे एथनॉल उत्पादित होती है वा कार्बन डायोकसाइट मुक्तु होती है गुण धर्म एथनॉल आनंद दायक खुश्बू और चटपटे स्वादवाला एक रंग हीन परिवर्तंशील तरल है सभी अनुपातों में विलेशील है उप्यो रेक्टिफाइड स्प्रिट के रूप में एक रोगाणों रोधक है आटोमोबाइल के रेडियेटरों में जमाव रोधी के रूप में स्प्रिट लेम्प, स्टोव, थर्मामीटर और स्प्रिट लेवल में एथर इथरों का विर्चन एल्कोहॉल के निर्जलन द्वारा एल्कोहॉल 413 केल्विन पर सांद्र सल्फियूरिक अमलिकी उपस्तिती में एथर में निर्जलित हो जाती है अभिक्रिया में एल्कोहॉल के दू मोल से पानी के एकणों को हटानी की क्रिया शामिल है इथर का विर्चन एक दूई अनुक नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया है, जैसा नीचे दिया गया है ये विधी प्रात्मिक समुह वाले इथरों के विर्चन के लिए उप्युक्त है संबंदित इथरों के लिए दूईतियक और त्रितियक अलकोहॉल का निर्जलन सफल तरीका नहीं है विलियम सन संशिलेशन जब अलकिल हैलाइड सोडियम अलकॉक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो इथर बंती है ब्रोमो मेथेन को सोडियम फेनेट में मिश्रित किया जाता है जिससे मेथाक्सी बेंजीन और सोडियम ब्रोमाइड मिलता है फिनॉल को भी इथर में बदला जा सकता है जैसा कि नीचे दिया गया है सोडियम हाइड्रोकसाइड को फिनॉल में मिश्रित करने पर ये सोडियम फिनॉकसाइड बनाता है तब क्लोरो मेथेन मिलाने से ये एविसोल और सोडियम क्लोराइड बनाता है इथर बहुत इक गुण धर्म निमन सदसे जैसे की डाइमेथिल इथर तथा डाइयेथिल इथर गैसे हैं जबकि उच्च सदसे रंगहीन, आनंद दायक, सुगंध, निमन कौतनांक वाले वाशपशील तरल हैं इथरों की घुलन शीलिता संबंधित अलकोहौल से तुलनिये है इथरों की घुलन शीलिता आक्सीजन अणों की पानी के साथ हाइड्रोजन आबंद बनाने की शमता के कारण है इथरों का कौतनांक हाइड्रोजन आबंद की कमी के कारण अलकोहौल की तुल्ला में बहुत निमन है निम्न इथर निश्चेतक की रूप में क्रिया करते हैं इथर धुरुविय अणु है और उनके निश्चेत डाइपोल मोमेंट है इथर राजायनिक अभिक्रिया हैं इथरों में CO आबंद का विदलन इथरों को एलकिल हैलाइट तथा एलकोहॉल देने के लिए हाइड्रो कलोरिक अमल या हाइड्रो ब्रोमिक अमलों का प्रियोग करते हुए विदलित किया जा सकता है हाइड्रो आयोडिक अमल डाइथिल इथर के साथ अभिक्रिया कर एथिनॉल और एथिल आयोडाइड बनाती है। हाइड्रो क्लोरिक अम्र की अत्यधिक्ता की सिती में विर्चित एलकोहॉल अगली अभिक्रिया से एथिल आयोडाइड बनाता है। समगर अभिक्रिया इस प्रकार है। हाइड्रो आयोडिक अम्ल डाई एथिल इधर के साथ 373 केल्विन पर अभिक्रिया करता है तथा इस अभिक्रिया से एथिल आयोडाइड और पानी बनाता है। हैलोजन अम्लिकी अभिक्रिया शीलिता हाइडोजन आयोडाइट के क्रम में है, जिसका हाइडोजन ब्रोमाइड और तब हाइडोजन क्लोराइट द्वारा अनुसरन किया जाता है. HI द्वारा विदलन की कारेविधी विभिन समलेचरण है HI का वियोजन एथर का प्रोटोनी करण आयोडाइट आयन द्वारा प्रोटोनी क्रित एथर पर नाविक रागी आकरमा के परिणाम सरूप अलकोहॉल और एलकिल हैलाइड तयार होता है फिनोल तथा एलकिल हैलाइड बनाने के लिए एलकिल एरिल एथरों में एलकिल आक्सीजन आबंध का हाइड्रोजन हैलाइड द्वारा विदलन हो सकता है एथर इलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्थापन एरोमेटिक वले से जुड़ा एलो कॉक्सी समों वले को इलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्थापन की ओर सक्रिय करता है और अंदर आने वाले इलेक्ट्रोन रागी को आर्थो तथा पैरास्थितियों की ओर निर्डेशित करता है हेलोजनन फिनेल एलकिल एथर बेंजीन वले में हेलो जनन से गुजरता है। इस प्रकार एनिसोल एसिटिक अमल में ब्रुमीन के साथ ब्रामो करण का प्रदशन करता है। यहां तक की आइरन तीन प्रुमाइड उत्परेरा की अनुपस्तिती पे भी इसमें पैरा समाव्यवी की लब् प्रतिशत होती है। फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया निर्जल एल्यूमीनियम क्लोराइड जैसे एक लुइस अमल उत्परेरा की उपस्तिती में एलकिल हैलाइड, फ्रीडेल क्राफ्ट एलकिल करण तथा एसिल हैलाइड, फ्रीडेल क्राफ्ट एसिटिल की अभिक्रिय द्वारा एल्किल तथा एसिल समुह आर्थो तथा पैरा इस्थितियों पर प्रवेश करते हैं। मैथिल क्लोराइड निर्जल अल्यूमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में एनिसोल के साथ अभिक्रिया करता है। तथा कार्बन डाइस सल्फाइड तथा दो मेथाक्सी तोल्यूनी तथा पैरा मेथाक्सी तोल्यूनी तथा पैरा मेथाक्सी तोल्यूनी बनाता है। एसिटल क्लोराइड निर्जल अल्यूमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में एनिसोल के साथ अभिक्रिया करता है। तथा 2-methoxy-acetofenone वा 4-methoxy-acetofenone बनाता है. नाइट्रो करण सांद्र-सल्फियूरिकमल तथा सांद्र-नाइट्रिकमल के मिश्रन के साथ एनिसोल की अभिक्रिया आर्थो और पेरा नाइट्रो एनिसोल का मिश्रन बनाती है. क्या आप जानते हैं? इथरों का प्रियोग बाहरी स्वच्चता एजेंटों के रूप में किया जाता है इसका उप्योग विलायक के रूप में तथा तेल, वसा, मौम, डेसिन और एलकाइडों की निकासी के लिए किया जा सकता है मेथनॉल एक उच्च आक्टेन स्वच्च ज्वालनशील इंधन है जो की आटोमोटिव वाहनों में गैसलीन के लिए संभावित महदपून विकल्प है सारांश आए हमने जो को सीखा है उसे संख्शेप में दोराएं एलकोहौल और फिनॉल लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और अन्य सक्रिय धातूं के साथ हाइडोजन मुक्त करने और धातू एलको ऑक्साइडों बनाने हेतू अभिक्रिया करती है एलकोहौल की अमलिये गुण धर्मिता OHA बंध में दुरुविये प्रक्रिती की उपस्तिती के कारण है फिनॉल एलकोहौल से प्रबल अमल है एलकोहौल कार्बो ऑक्सिलिक अमल क्लोराइडों और अमल एनाहाइड्राइडों के साथ एस्टर बनाने के लिए अभिक्रिया करती है एस्टर बनाने के लिए फिनॉल अमलिये क्लोराइड और अमलिये एनहाइड्राइड के साथ अभिक्रिया करती है एलकोहलों को जब हेलोजन अमलों के साथ अभी कृत किया जाता है तो हेलो एलकेन में बदल जाती है जब एलकोहल को सलफियूरिक, पासफोरिक या बोरिक अमल के साथ गर्म किया जाता है तो वे निर्जलिये हो जाती है मोनो हेलो फिनॉल के आर्थो तथा पैरास समावयकों को देने के लिए फिनॉल हेलोजन के साथ कम तर ध्रुविये विलाइकों जैसे कार्बन डाइस सलफाइट, क्लोरोफार्म तथा कार्बन टेट्रा क्लोराइट क्यू पस्तिती में अभिक्रिया करती है सैली सिलिक अमल का प्रियोग एस्परिन बनाने में किया जाता है अधिकतर मेथनॉल को कार्बन मोनो अक्साइट के साथ हाइडोजन की उत्प्रेरक अभिक्रिया द्वारा संशिलेशित किया जाता है एथनॉल अधियोगिक रूप से शीरे के किड़वन द्वारा प्राप्त की जाती है जिसमें सुक्रोस रहता है 413 केल्विन पर सांद्र सल्फियूरी कमन की उपस्तिती में अलकोहॉल इधरों के रूप में निरजलित हो जाती है एलकिल हैलाइड और एलकोहॉल देने के लिए इधरों को हाइड्रो क्लोरिकमल अथवा हाइड्रो प्रोमिकमल का प्रियोग कर विदलित किया जा सकता है